कि अभी आपने बताया धन के बारे में बताया और इस बताया कि जब से यह सरकार बनी थी और उसरकार में जो मानिने प्रदान मंत्री जी कहते हैं कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का एक नारा दे रहे हैं तो तो आज भी बेटियां पीछे हैं सही है मतलब बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ मुझे लगता है कि वो सिर्फ एक नारा बनके रहे गया है आज भी जिस तरीके से मैलाओ को सिक्षा और जिस तरीके से उसको लेके मतलब जिस अवेरनेस और जागरितिकरण की जो दिसा में जाना चाहिए और सही माहिने में होना कि गुजरात में से हूँ गुजरात का एक जिला है मैसाणा वैसे तो कहा जाता है कि बहुत पढ़ा सिक्षित और बहुत सारे नराए है उसमें से बहुत सारे लोग आगे जाते पर वहां का बिस नगर तेसले जहां पर बच्ची की जो संख्या है मतलब अनुपात जो है वह पीछे जहां तक लगता है कि मेरा मानना यह है कि जब एजुकेशन बढ़ता है तो लड़कियों की जो आजादी है वो पीछे मतलब चली जाती है वो मेरा एक मानना है